हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। नायरा के ससुराल वाले उसे उसके बर्ताव के लिए बहुत डांटते हैं। बहू, तुमने बहुत रॉन्ग किया है। तुम्हें अपने भाई और भाभी से ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी। हमने तो तुम्हें तुम्हारे अच्छे बर्ताव के कारण हमारे बेटे के लिए चुना था, लेकिन तुम तुम तो एकदम अलग ही बनती जा रही हो। पापा जी, माँ जी, मैंने जो भी किया है बिल्कुल सही किया है, और अगर आपको मैं गलत लगती हूँ तो प्लीज़ आप लोग मुझसे बात मत कीजिए। अरे जा जा, हमें भी तुझसे टाक करने में कोई एवरेस्ट, मेरा मतलब इंटरेस्ट नहीं है। हैं, आई बड़ी। नायरा, नायरा रुको। नायरा गुस्सा होकर वहां से चली जाती है। अब पंकज, वंदना और कांता तीनों भी नायरा से बात नहीं करते थे। उनकी बातचीत बंद हो जाती है। अपनी बहन से मिले इतने बड़े अपमान के बाद पंकज को बहुत बड़ा धक्का लगता है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी छोटी मेरे साथ ऐसा भी कर सकती है। उसके लिए मैंने अपनी सारी खुशियाँ, अपने सारे सपने पीछे छोड़ दिए और उसके उज्जवल भविष्य के लिए इतनी मेहनत भी की, लेकिन उसका सिला मुझे ये दिया उसने। जाने दीजिए जमाई साहब, अब जो हुआ सो हुआ, आप जाने दीजिए। हाँ पंकज, इट्स ओके, अब हम फिर कभी नायरा से बात नहीं करेंगे। वक्त गुजरने लगता है और नायरा प्रेग्नेंट हो जाती है और साथ ही वंदना भी प्रेग्नेंट होती है। नायरा बहू, नायरा बहू, आज मैं बहुत हैप्पी हूँ क्योंकि आज तूने मुझे इतनी बिग वाली खुशखबर दी है। मैं दादी बनूंगी और आप दादाजी बनेंगे अक्षत के पापा। हाँ अक्षत की माँ, बधाई हो नायरा बहू और अक्षत बेटा। Thank you माँ जी, thank you पापा जी। काश आज इस वक्त हम ये खबर नायरा को भी दे पाते कि वो बुआ बनने वाली है। खैर, खुशियों के मौके पर दुखदायक बातें नहीं करनी चाहिए माँ। चलिए आप मुझे वो आपने बनाए हुए गोंद के लड्डू खिलाइए। प्रेगनेंसी में वो काफ़ी हेल्दी माने जाते हैं। हाँ वंदू बिटिया, अभी देती हूँ तुझे। प्रेगनेंसी के दौरान अक्षत नायरा का बहुत अच्छे से ख्याल रखता है, लेकिन नायरा हमेशा गैर जिम्मेदार ही रहती है। ऐसे ही नौ महीने बीत जाते हैं और किस्मत फिर एक बार भाई बहन को एक ही छत के नीचे लाती है। जिस हॉस्पिटल में नायरा की डिलीवरी होने वाली होती है, उसी हॉस्पिटल में वंदना को भी डिलीवरी के लिए लाया जाता है। उसी दौरान अक्षत और पंकज भी मिलते हैं और अक्षत पंकज को नायरा की प्रेग्नेंट होने के बारे में बता देता है। क्या मेरी छोटी प्रेग्नेंट है और उसकी भी आज डिलीवरी होने वाली है? हाँ पंकज भैया, क्या वंदना भाभी भी? हाँ अक्षत। पंकज अपनी छोटी बहन के गर्भवती होने की खबर सुनकर खुशी से झूम उठता है। उसकी आंखें नम हो जाती हैं। फिर वो अपनी सास से कहता है, माँ जी देखो ना, किस्मत ने मुझ पर कितना बड़ा रहम किया है। मैं एक साथ में ही पापा और मामा बनने जा रहा हूँ। हाँ जमाई साहब, मैं भी बहुत खुश हूँ। वंदना को जुड़वा लड़का और लड़की होते हैं। वही दूसरी तरफ नायरा का गर्भपात हो जाता है, जिसके कारण वो खूब रोती है। I am really sorry, लेकिन मैंने पहले भी आपसे कहा था कि आप अपना अच्छे से ख्याल रखिए, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान आपने खुद का ख्याल बिल्कुल भी नहीं रखा। आपके खान पान पर आपने ध्यान नहीं दिया है और साथ में ही मेंटल और फिजिकल हेल्थ में भी काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस दिखी थी, जिससे अब नायरा कभी माँ नहीं बन सकती। क्या? नायरा और उसके ससुराल वाले बहुत दुखी हो जाते हैं। नायरा का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। लेकिन जब नायरा को अपनी भाभी को ट्विंस होने की खबर मिलती है, तभी वो उसके पास चली जाती है और वो अपने भाई और भाभी से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती है। मुझे माफ़ कर दीजिए पंकु भैया, भाभी, मैंने आप दोनों के साथ बहुत गलत किया है। आप दोनों के मन को ठेस पहुंचाकर मैंने आपको बहुत दुख दिया है और आज मुझे मेरी उसी गलती की सज़ा मिली है। ऐसा मत बोलो नायरा, सब ठीक हो जाएगा। छोटी, चल तू हमारे साथ घर चल, तुझे अच्छा लगेगा। चल बच्ची। फिर पंकज नायरा को अपने साथ घर ले जाता है। वापस अपने घर जाकर नायरा को भी बहुत अच्छा लगता है।
वो अपने भाई के बच्चों के साथ बहुत घुल मिल जाती है। वो उनके साथ खेलती है, उनकी देखभाल करती है और उसका मन फिर से खुश हो जाता है। ये देख उसके भाई भाभी और पति को बहुत अच्छा लगता है। अले मेरा बच्चा, वही चुटकी, वही मुटकू, मस्ती करनी मस्ती करनी हाँ? बंधु, देख रही है ना तू, नायरा हमारे बच्चों के साथ कितने अच्छे से घुल मिल गई है। हाँ पंकज, तुम सही कह रहे हो। नायरा को हमारे दोनों बच्चों से बहुत ज़्यादा लगाव हो गया है। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं। थोड़े दिनों बाद रक्षाबंधन का त्योहार आता है और इस साल नायरा अपने भाई को राखी बांधकर उसकी आरती उतारती है। पंकु भैया, आप इस बार मुझे क्या तोहफा दे रहे हो? बोलो बोलो। तभी पंकज नायरा के हाथ में अपने बेटे को थमा देता है। भैया, हाँ छोटी, यही है तेरा तोहफा, हमारा मुटकू, जो अब तेरा है। तू कभी माँ नहीं बन पाएगी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से हमने तुझ में छुपी माँ को देख लिया है और इस माँ को इस मुटकू से जो लगाव है वो बहुत ही अटूट है। इसीलिए मैं अपनी छोटी को मेरा ये बहुत ही कीमती मुटकू दे रहा हूँ। हाँ नायरा, मुटकू की माँ अब तुम ही हो, क्योंकि हर बार जन्म देने वाली माँ नहीं होती, जिससे हमें ममता का एहसास हो, वही हमारी माँ होती है। और मेरे मुटकू के लिए तुम ही उसकी माँ हो। अपने भाई और भाभी की बात सुनकर नायरा बहुत भावुक हो जाती है। वंदना और पंकज का अपने बहन के प्रति ये प्यार देखकर अक्षत भी बहुत खुश होता है। धन्यवाद पंकु भैया, आज तक का ये सबसे बेस्ट रक्षाबंधन का गिफ्ट है। भगवान करे कि आप जैसे भैया हर बहन को मिले। अंत में नायरा अपने भाई के गले लगती है और दोनों खुशी से रक्षाबंधन का त्योहार मनाते हैं और पूरा परिवार हंसी खुशी से जीवन बिताने लगता है।